हेलो गाइस, आप लोगों ने अपने घर में पानी को गर्म करने के लिए गीजर तो लगवा ही रखा होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये गीजर पानी को गर्म कैसे करता है, यानी ये काम कैसे करता है? क्या आपको पता है कि गीजर का काम करने का तरीका कितना भयानक है? चलिए आपको 3D animation से समझाते हैं कि गीजर के काम करने के पीछे कितनी तगड़ी साइंस है। गीजर में दो पाइप लगे होते हैं, एक इनलेट और दूसरा आउटलेट। गीजर का यह काम होता है कि वो एक पाइप से आने वाले ठंडे पानी को गर्म करके दूसरे पाइप से गर्म पानी को निकाल देता है। जब हम गीजर का ऊपरी कवर उतार दें या तोड़ दें तो हम देख सकते हैं कि गीजर सिरामिक ग्लास वूल से घिरा होता है। ये कांच वाली ऊन इंसुलेशन का काम करती है, जो गीजर बंद होने के बाद भी पानी को ठंडा नहीं होने देती। और जब हम इस कांच वाली ऊन की परत को हटाएंगे तो हमें एक स्टेनलेस स्टील का सिलेंडर दिखाई देगा, जिसको हम टैंक भी बोल सकते हैं, जिसमें पानी गर्म होता है या जिसमें पानी भरा होता है। जैसे ही हम इस टैंक को हटाते हैं तो ये इसके सारे पार्ट्स हमें दिखाई देंगे। ये पाइप इनलेट पाइप है जो मुड़ा हुआ रहता है, जिससे पानी अंदर आता है, और दूसरा पाइप जो सीधा और थोड़ा लंबा होता है, इससे पानी बाहर निकलता है। और नीचे आप देख सकते हैं कि एक थर्मोस्टेट भी लगा होता है जो पानी ज्यादा गर्म होने पर गीजर को अपने आप बंद कर देता है। फिर ये हीटिंग एलिमेंट लगा होता है जो पानी को गर्म करता है। ये हीटिंग एलिमेंट निक्रोम का बना होता है और निक्रोम क्रोमियम और निकल की मिश्र धातु है। जैसे ही ठंडा पानी अंदर आता है तो ये टैंक भर जाता है। फिर गीजर को स्विच ऑन करने पर हीटिंग एलिमेंट करंट की वजह से गर्म होने लगता है, जिसकी वजह से उसके आसपास का सारा पानी गर्म हो जाता है। और गर्म पानी की ये प्रॉपर्टी होती है कि वो हल्का होने की वजह से अपने आप ऊपर चला जाता है। फिर ये जरूरत होने पर आउटलेट पाइप से बाहर आ जाता है। पानी कभी भी टैंक से लीक ना हो, इसलिए एक राउंड वॉशर जो रबड़ की बनी होती है उसको लगाकर ये सारे बोल्ट टाइट कर दिए जाते हैं। तो दोस्तों, इस तरीके से गीजर काम करता है और बहुत सारी प्रोसेसेस के बाद ही आपको गर्म पानी देता है। अगर आपको हमारी ये 3D वीडियो थोड़ी सी भी वैल्यूएबल लगी हो तो ऐसे ही 3D वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।